जैसा कि देख सकते हैं आपकी मैं एक और न्यू video के साथ आ गया हूँ। आज की video इस प्रकार से है कि आज हम unboxing करने वाले हैं एक एंड्रॉयड फ़ोन की। जी हाँ, आपने सही सुना है, आज हम unboxing करने वाले एक एंड्रॉयड फ़ोन की, जो कि है vivo y12s 3GB RAM plus 32GB ROM। ठीक है गाइज, आज इसी की फुल डिटेल रिव्यू करने वाला हूँ मैं कि क्या कैसा इसका फीचर्स देखने को मिलता है। आपको इसका कैमरा की क्वालिटी भी दिखाऊंगा, पिक खींच के कि कैसा क्या क्वालिटी आता है। ठीक है गाइज, चलिए video को स्टार्ट करते हैं। और हाँ गाइज, इसके प्राइस जो पड़ेगा आपको 10,990 का आपको ये देखने को मिलेगा। अगर आपको ये video अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट किए बिना मत जाइएगा। और हाँ गाइज, अगर आपको ये प्रोडक्ट परचेज करना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ जाके चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए video स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं कि ये फ़ोन वहाँ पे रखा है। अब चलिए इसी को unboxing करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या मिलता है आपको। और गाइस, इसको मैंने 1 वीक से यूज कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा आप लोग को क्यों ना शेयर किया जाए ये फ़ोन। ठीक है गाइस, चलिए video स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं इसका बॉक्स कुछ इस तरह का है गाइस। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 3GB RAM 32GB ROM। ठीक है, अब इसकी बात की जाए तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सबसे पहले 5000 mAh की battery आपको देखने को मिलती है। साइड माउंट फिंगरप्रिंट आपको देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको और कलर देखने को मिलता है जो भी इसका नाम है। ठीक है, और इसका अगर प्राइस की बात की जाए गाइस तो आप यहाँ देख सकते हैं कुछ ज़्यादा लिखा है, लेकिन आपका एग्जैक्ट प्राइस मैंने आपको पहले ही बता दिया। चलिए video स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोन का बॉक्स रखा है। चलिए आज इस पर unboxing करने वाले हैं इसी की, और देखते हैं इसमें क्या क्या मिलता है आपको। चलिए unboxing करते हैं। चलिए सबसे पहले इसको साइड पे रखते हैं गाइस, और क्या देखने को मिलता है हमको। यहाँ पे आपको फ़ोन देखने को मिलेगा गाइस, और इस डब्बे में क्या है इसको भी चेक करते हैं। तो यहाँ पे आपको एक केस मिलता है जो कि है सिलिकॉन का। ठीक है गाइस, ट्रांसपेरेंट है। तो चलिए और देखते हैं क्या क्या है इसमें। इसको भी साइड में रखते हैं। नेक्स्ट आप ये फ़ोन को भी रखते हैं साइड में, फिर इसको बाद में देखते हैं और क्या क्या मिलता है, पहले वो चेक करते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं गाइस, ये कुछ सिम टूल इंजेक्टर है और यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन दिया गया फ़ोन के बारे में। अगर आपको पढ़ना हो तो आप पढ़ सकते हैं। चलिए इसको भी साइड में रखते हैं और देखते हैं क्या क्या मिलता है। देख सकते हैं इसमें चार्जर मिलता है देखने को। ठीक है, और इसमें आपको देखने को मिलता है, देखिए सबसे पहले यहाँ पे आउटपुट दिया है 5.0 वोल्ट का एंड 2.0 एम्पियर का, यानी आपको ये 10 वाट का नॉर्मल चार्जर मिलता है, ये फास्ट चार्जर नहीं है। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट की देखते हैं और क्या क्या है, इसको भी साइड में रखते हैं। नेक्स्ट आपको देखने को मिलता है USB cable, जो कि है नॉर्मल माइक्रो USB cable, ठीक है। अगर फ़ोन के स्क्रीन से सबसे पहले बात की जाए तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ड्रॉप नॉच डिस्प्ले है यहाँ पे, ठीक है गाइस। अब इसके बैक साइड की बात करते हैं, चलिए। तो इसमें देख सकते हैं कितना अच्छा प्यारा कलर यहाँ पे दिख रहा है, पीछे का ग्लास है ये, और यहाँ पे वीवो की ब्रांडिंग दी गई है गाइस, आप अगर देख पा रहे होंगे तो, ठीक है गाइस। फ़ोन की कलर की बात की जाए तो ये है ग्लेशियर ब्लू कलर, ठीक है गाइस। यहाँ पे कैमरा की भी बात की जाए तो यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने को मिलता है ये 13 मेगापिक्सल का, ठीक है। सेकेंड कैमरा आपको देखने को मिलता है 2 मेगापिक्सल का, ठीक है। और थर्ड में ये कैमरा नहीं है, एक शो पीस के लिए ही यूज किया गया। फोर्थ में आपको देखने को मिलता है LED light, ठीक है गाइस। चलिए अब फ्रंट कैमरा की बात की जाए तो ये है 8 मेगापिक्सल का, ठीक है गाइस। अब चलिए राइट साइड की भी बात की जाए तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट, ठीक है गाइस। इसी में आपको पावर ऑन ऑफ का बटन दिया गया है, यहाँ पे आपका सेंसर दिया गया है, यहाँ से आप टच करके लॉक भी कर सकते हैं, अनलॉक भी कर सकते हैं, वो भी मैं अभी आपको फ़ोन चालू करके बताऊंगा, ठीक है गाइस। और नेक्स्ट आपको देखने को मिलता है यहाँ पे वॉल्यूम लॉकर, ठीक है गाइस। अप डाउन करने के लिए ये वॉल्यूम लॉकर दिया गया है आपको, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप यहाँ से अप होगा, यहाँ से डाउन होगा। अगर इसकी लेफ्ट साइड की बात की जाए, यहाँ पे देख सकते हैं सिम टूल दिया गया है, चलिए इसको ओपन करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस, जैसे कि ये सिम टूल इस तरह दिखता है यहाँ कुछ, ठीक है गाइस। इसमें 3 स्लॉट दिए गए हैं, ठीक है। 2 सिम इसमें आ सकती है, एक मेमोरी कार्ड आ सकती है, ठीक है गाइस। नेक्स्ट स्टेप में आता है तो यहाँ पे बॉटम साइड के नीचे देख सकते हैं, मोबाइल के बॉटम साइड में नीचे साइड में आपको यहाँ पे मिलता है सबसे पहले 3.5 mm का जैक मिलता है, ठीक है गाइस। 3.5 mm का जैक मिलता है, ऑडियो जैक। सेकेंड में आपको दिखता है प्राइमरी माइक्रोफोन, ठीक है गाइस। थर्ड में आपको दिखता है चार्जिंग सॉकेट या जैक, ठीक है गाइस। अब फोर्थ में आपको देखने को मिलता है स्पीकर्स ग्रिल, ठीक है गाइस। चलिए फ़ोन को स्टार्ट करते हैं। फ़ोन को स्टार्ट करते हैं, चलिए इस बटन को प्रेस करके होल्ड में करते हैं और देख सकते हैं गाइस फ़ोन ओपन हो रहा है।
जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। मैंने इसका सेटिंग पहले ही कर दी थी जिससे आपको ये video बोरिंग ना लगे। ठीक है गाइस, चलिए अब इसकी सेटिंग में बारे में जानते हैं। सबसे पहले सेटिंग्स पहले आपको बताना चाहूँगा गाइस, इसका जो डिस्प्ले है ये आपको देखने को मिलता है 6.51 inch HD plus IPS LCD display आपको देखने को मिलता है। ठीक है गाइस, अगर आप इसकी एक्सपेक्ट रेशियो की बात की जाए तो ये आपको देखने को मिलता है 20:9 रेशियो का। ठीक है गाइस, अब गाइस इसके स्क्रीन रेगुलेशन की बात की जाए तो आपको यहाँ को मिलता है 720 × 1600 पिक्सल का। ठीक है, और इसका पिक्सल डेंसिटी आपको देखने को मिलता है 2070 ppi। ठीक है, 270 ppi। और नेक्स्ट आपको देखने को मिलता है यहाँ पे आपको देख सकते हैं गाइस, ये बेजल्स जो हैं आप साइड में देख सकते हैं, ये बेजल्स ज़्यादा न बड़े हैं न ज़्यादा छोटे। ठीक है गाइस, और नेक्स्ट स्टेप की बात आते हैं तो आपको इसको स्क्रीन बॉडी रेशियो की बात की जाए, स्क्रीन टू बॉडी रेशियो इसका देखने को मिलता है आपको 81.57%। ठीक है, और नेक्स्ट स्टेप की बात की जाए गाइस, इस फ़ोन की हाइट की बात की जाए तो 164.4 मिलीमीटर देखने को मिलता है। और इसका विड्थ जो है आप इसका विड्थ देख सकते हैं, आपको इसका विड्थ देखने को मिलता है 36.3 मिलीमीटर। ठीक है गाइस, और इसकी थिकनेस आपको देखने को मिलती है, थिकनेस आपको देखने को मिलती है 8.4 mm का। ठीक है, और इसका जो वेट है मोबाइल का 191 ग्राम है। और गाइस इसकी battery की अगर बात की जाए तो आपको 5000 mAh की battery देखने को मिलती है। अब इसकी फ़ोन की फिंगरप्रिंट को देखते हैं कितना फास्ट वर्क करता है। ठीक है गाइस, चलिए आपको दिखाता हूँ। मैंने फ़ोन में फिंगरप्रिंट प्लस फेस अनलॉक को ऑन कर दिया, चलिए आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे, आप ध्यान से देखिएगा। ठीक है गाइस, ये फिंगरप्रिंट है, यही में पावर ऑन ऑफ का बटन इसी में। ठीक है, जैसे ही मैं टच करता हूँ देख सकते हैं कितना फास्ट वर्क करता है। नेक्स्ट फिर आपको दिखाता हूँ, ये देखिए अच्छा है ना गाइस। चलिए अब फेस अनलॉक की देखते हैं कि कितना फास्ट काम करता है। ये देखिए गाइस, जैसा ही मैं फ़ोन के पास आता हूँ फेस अनलॉक हो जाता है, आप देख सकते हैं।
तो गाइस इतना फास्ट ये वर्क करता है, देख सकते हैं आप। ठीक है गाइस, अब चलिए इसके कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में देखते हैं। चलिए सेटिंग में चलते हैं। सबसे पहले तो आपको सेटिंग में जाना है, तो यहाँ पे आप डायरेक्ट जा सकते हैं। यहाँ पे सर्च करना है अबाउट फ़ोन। अबाउट फ़ोन में आप जाके यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन सा डिवाइस का नेम है, देख सकते हैं आप। 3 GB यहाँ पे रैम देखने को मिलता है, 32 GB आपको फ़ोन स्टोरेज देखने को मिलता है। प्रोसेसर जो लगा यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 1.9595 गीगाहर्ट्ज़, स्नैपड्रैगन 439 ऑक्टा कोर देखने को आपको मिलता है। ठीक है, और ये रोम वर्जन जो है देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिखा है। और आपको एंड्रॉयड 11 वर्जन का यहाँ पे सपोर्ट मिलता है। ठीक है गाइस, तो आपको ये video अच्छी लगे तो बताइएगा। ठीक है गाइस, आपको ये video अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट किए बिना मत जाइएगा। चलिए आपको इसकी कुछ फ़ोटो आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि आपको स्क्रीन पे मैं फ़ोटो दिखाने वाला हूँ इस फ़ोन का कि किस तरह क्वालिटी।